हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। आज हम लोग बनाएंगे chicken curry. आज जो मैं आपको रेसिपी देने वाली हूँ चिकन की, ये मेरी अपनी रेसिपी है जैसे मेरे घर में बनता है और आप यकीन कीजिए ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगता है। तो चलिए अभी हम लोग chicken curry बनाना शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग मसाला पीस कर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने बड़ा वाला मिक्सर जार ले लिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ पाँच medium size के प्याज, जिसे मैंने क्यूब्स में काट लिया है ताकि ये आसानी से पिस जाए। इसी के साथ हम लोग इसमें डालेंगे पंद्रह से बीस कली लहसुन और दो इंच के करीब अदरक। साथ ही में हम लोग इसमें डाल लेंगे हरी मिर्च। तो मैंने यहाँ पे चार हरी मिर्च डाला, आप अपने अकॉर्डिंग इसमें हरी मिर्च घटा या फिर बढ़ा भी सकते हैं। अच्छा, ये जो मसाला है ना, ये मैंने एक किलो चिकन के लिए बताया है। तो अगर आप आधा किलो चिकन बना रहे हैं तो क्वांटिटीज़ को आधा कर लीजिए। इसके बाद अभी हम लोग इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे दरदरा पीस लेंगे। तो देखिए आपका जो पेस्ट है वो कुछ इस तरीके का दरदरा पिसा हुआ होना चाहिए। तो ये मसाले वाला पेस्ट यहाँ पे हमारा बन चुका है। चलिए अभी हम लोग नेक्स्ट स्टेप में चलते हैं। यहाँ पे मैंने एक किलो चिकन ले लिया है और चिकन को मैंने यहाँ पे अच्छी तरीके से धो के रेडी कर लिया है और अभी हम लोग इसे मैरिनेट कर लेंगे। तो MERINATION के लिए सबसे पहले हम लोग इसमें डालेंगे आधा कप दही। इसी के साथ हमने जो पेस्ट बनाया था ना अदरक लहसुन और प्याज का, वो पेस्ट हम लोग तीन से चार चम्मच इसमें डालेंगे और बाकी का पेस्ट हम लोग आगे यूज़ करेंगे। अच्छा, इसके बाद अभी हम लोग इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच हल्दी, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर और दो छोटी चम्मच धनिया पाउडर। साथ ही हम लोग इसमें डालेंगे आधे छोटी चम्मच Garam masala powder, एक छोटी चम्मच kasuri methi और लास्ट में भी हम लोग इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो बस अभी हम लोग इन सभी चीज़ों को एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि MERINATION पूरे चिकन में अच्छी तरीके से लग जाए। और फिर हम लोग इसे ढककर आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे ताकि जितना भी हमने फ्लेवर्स डाला है वो चिकन के अंदर तक चला जाए। तो आधे घंटे के बाद चिकन यहाँ पे हमारा मैरिनेट हो चुका है। चलिए अभी हम लोग इसे कुक कर लेते हैं। तो इसे कुक करने के लिए यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई गरम कर लिया है और इसमें अभी हम लोग डालेंगे चार बड़े चम्मच सरसों तेल। मैं अपने चिकन में हमेशा सरसों का तेल ही यूज़ करती हूँ क्योंकि इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है चिकन में। तो तेल को भी हम लोग एकदम अच्छे से गर्म कर लेंगे, मतलब एकदम धुआं निकलने तक हमें इसे गर्म कर लेना है। और जब ये उतना गर्म हो जाएगा तब हम लोग इसमें कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे जो भी खड़े मसाले डाले हैं और जितने जितने क्वांटिटीज़ में डाला है वो सारा डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर से चेक करें। अच्छा, इन सभी मसालों को अभी हम लोग थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेंगे।
और फिर हम लोग इसमें डालेंगे दो medium size के बारीक कटे हुए प्याज। प्याज को भी हम लोग गोल्डन कलर आ जाने तक फ्राई कर लेंगे। अच्छा, इसे फ्राई करते वक्त ना हमें गैस के फ्लेम को मीडियम में ही रखना है। तो ये देखिए, अभी थोड़ी देर बाद यहाँ पे हमारा प्याज अच्छी तरीके से गोल्डन हो चुका है। तो अभी हम लोग इसमें डालेंगे हमारा अदरक, लहसुन और प्याज का पेस्ट जो हमने पहले ही बना के तैयार किया था। और इसे अभी हम लोग मीडियम फ्लेम पे तब तक कुक करेंगे जब तक इसमें से तेल न निकलने लगे। तो ये देखिए, अभी हमारे मसाले में से बहुत ही अच्छे से तेल निकलने लगा है। तो इस वक्त अभी हम लोग इसमें डालेंगे हमारा मैरिनेट किया हुआ चिकन और साथ ही में यहाँ पे डालेंगे तीन टमाटर। टमाटर डाल लेने के बाद अभी हम लोग सभी चीज़ों को एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और फिर हम लोग इसे ढककर तब तक पकाएंगे जब तक इसमें से पानी ना निकलने लगे। और इस वक्त अभी हम लोग गैस के फ्लेम को लो पे रखेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं कि हमारे चिकन में से बहुत ही अच्छे से पानी निकलने लगा है। मैंने इसमें थोड़ा सा भी पानी ऊपर से नहीं डाला है। और इस वक्त हमारा चिकन लगभग आधा पक चुका है। तो अभी हम लोग चिकन को इसी तरह से ढक्कन हटाकर पकाएंगे, क्योंकि अगर अभी भी हम लोग ढक्कन लगा देंगे ना तो हमारा चिकन ओवर कुक हो जाएगा। तो अभी हम लोग इसे मीडियम फ्लेम पे तब तक कुक करेंगे जब तक इसका पानी पूरा सूख ना जाए। अच्छा, और हम लोग इसे ना बीच-बीच में चलाते भी रहेंगे ताकि हमारा चिकन नीचे लग ना जाए। तो ये देखिए, अभी थोड़ी देर बाद हमारे चिकन में से बहुत ही अच्छे से तेल निकलने लगा है और इसका सारा पानी अभी सूख चुका है। और इसका कलर अभी आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आया है इसमें, और हमने इसमें किसी तरह का कोई कलर भी ऐड नहीं किया। अच्छा, अभी हमारा चिकन ना 90% तक कुक हो चुका है। तो अगर आप चिकन की ग्रेवी नहीं बनाना चाहते हैं और आप इसे इसी तरह से कसा चिकन बनाना चाहते हैं तो आप लोग इसे ढककर पाँच मिनट के लिए कुक कर लीजिए और आपका कसा चिकन तैयार हो जाएगा। तो आज हम लोग चिकन की ग्रेवी बनाने वाले हैं, तो इसीलिए हम लोग इसमें डालेंगे पानी। पानी की क्वांटिटी आपके ऊपर डिपेंडेंट है, आप कैसा ग्रेवी चाहते हैं, थोड़ा सा थिक या फिर थोड़ी सी पतली, उस हिसाब से आप इसमें पानी डालिए। मैंने इसमें लगभग डेढ़ गिलास जितना पानी डाला है। पानी डाल लेने के बाद अभी हम लोग गैस के फ्लेम को हाई करेंगे और इसमें एक उबाल आने देंगे। और जब इसमें एक उबाल आ जाएगा तब हम लोग गैस के फ्लेम को मीडियम करेंगे और इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच Garam masala powder, एक छोटी चम्मच kasuri methi और थोड़े से धनिया के पत्ते। इन सभी चीज़ों को अभी हम लोग एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और फिर हम लोग इसे ढककर पाँच मिनट के लिए कुक कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अभी पाँच मिनट बाद हमारा chicken curry यहाँ पे बनकर तैयार हो चुका है और इस वक्त इसमें से बहुत ही अच्छा खुशबू भी आ रहा है। तो फ्रेंड्स, देखा आपने इस चिकन को बनाना कितना ज़्यादा आसान है। तो आप लोग इसे एक बार ज़रूर से ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको मेरा रेसिपी कैसा लगा। साथ ही अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करें। Thank you so much for watching.